नमस्कार, RAVI ONLINE CLASSES में आपका स्वागत है। बायोलॉजी 10th क्लास जैव प्राक्रम दो अंक वाले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। पहला क्वेश्चन है, पोषण की परिभाषा लिखें। पोषण की वह विधि जिसमें जीव पोषक तत्वों का ग्रहण कर उनका उपयोग करता है वह पोषण कहलाता है। मतलब पोषण की वह विधि जिसमें जीव पोषक तत्वों का ग्रहण कर उनका उपयोग करते हैं वह पोषण कहलाता है। जैसे प्रोटीन हम लोग लेते हैं, कैल्शियम युक्त भोजन लेते हैं, आयरन युक्त भोजन लेते हैं, वो सब ग्रहण करके हम अपना उपयोग करते हैं। स्वयं पोषण में किन किन परिस्थितियों का होना अनिवार्य है? मतलब स्वयं पोषण में स्वयं पोषी के लिए कौन कौन से परिस्थितियां होना चाहिए, अर्थात प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या क्या होना चाहिए। तो कार्बन डाइऑक्साइड CO2, जल, क्लोरोफिल और सनलाइट, सनलाइट मतलब सूर्य प्रकाश, ये चारों रहने पर ही पर स्वयं पोषण की क्रिया होता है। वह उत्पाद के रूप में, उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन बनाता है, उत्पाद उत्पाद के रूप में ग्लूकोज बनाता है। पर पोषण से आप क्या समझते हैं? पर पोषण से आप क्या समझते हैं? पोषण की वह विधि, पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित न करके किसी न किसी रूप से अन्य स्रोतों से प्राप्त करता है, इसे परपोषण कहा जाता है। अर्थात पोषण की वह विधि जिसमें कोई अपना जीव, कोई, कोई भी जीव अपना भोजन स्वयं न बनाकर दूसरे जीवों, स्वयंपोषी जीवों, स्वयंपोषी पर निर्भर रहता है, उसे परपोषण कहा जाता है। वह किसी न किसी दूसरे रूप पर निर्भर रहता है, दूसरों स्रोतों से प्राप्त करता है, उसे परपोषण कहा जाता है। सभी जंतु परपोषण होते हैं, कवक परपोषण होते हैं, अमीबा परपोषण होते हैं, पैरामीशियम परपोषण होते हैं। मृत जीव, मृतजीवी पोषण किसे कहते हैं? पोषण की वह विधि जिसमें जीव मृत जंतुओं और पौधों की शरीर से अपना भोजन अपने शरीर की सतह से घुलित कार्बनिक पदार्थ के रूप में अवशोषित करता है, इस प्रकार के पोषण को मृतजीवी पोषण कहते हैं। अर्थात मृतजीवी पोषण में मृत जंतुओं, मृत मरे हुए जंतु और पौधे, पौधे की शरीर में अपना शरीर को चिपका लेता है, सतह में संपर्क में आ जाता है और उनमें कार्बनिक पदार्थ के रूप में अवशोषित कर लेता है, घुलित कार्बनिक पदार्थ को अवशोषित कर लेता है। इस प्रकार के पोषक को मृतजीवी पोषण कहते हैं। अनेक कवकों, बैक्टीरिया, कुछ प्रोटोजोआ में इसी विधि द्वारा पोषण होता है। यह भी परपोषण का ही एक विधि है। परजीवी पोषण क्या है? तो परजीवी पोषण क्या है? पोषण की वह विधि जिसमें जीव दूसरे प्राणियों के संपर्क में अस्थायी या अस्थायी रूप में रहकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, इसे परजीवी पोषण कहते हैं। परजीवी पोषण मुख्य रूप से गोलकृमि, टेपवर्म में इत्यादि में पाया जाता है। प्राणी संपोषी जीव, प्राणी संपोषी जीव वैसा जीव जो अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में, वैसा जीव जो अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करता है, जंतुओं जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करता है, उसे प्राणी संपोषण जीव कहते हैं और इस प्रक्रम को प्राणी संपोषी कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण से आप क्या समझते हैं? जैव प्रक्रम की वह विधि जिसमें हरे पौधे वायुमंडल से, हरे पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड तथा तथा भूमि से भूमि से जल अवशोषित कर, भूमि से जल अवशोषित कर सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की सहायता से, क्लोरोफिल की सहायता से अपना भोजन ग्लूकोज बनाता है, जिसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अर्थात प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं? जब हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि तल से जल, भूमि तल से जल, भूमि तल से जल और और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की सहायता से अपना भोजन ग्लूकोज बनाता है, जिसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, जिसका रासायनिक समीकरण ये है: कार्बन डाइऑक्साइड, जल, sunlight, chlorophyll, glucose C six H बारह ओ सिक्स, ऑक्सीजन और जल बनाता है। इस प्रक्रिया में सूर्य की विकिरण ऊर्जा का स्थिरीकरण रासायनिक ऊर्जा में करते हैं, जो ग्लूकोज गैस के रूप में मुक्त होता है, जो पौधों द्वारा वायुमंडल में छोड़ा जाता है।
पत्तियों को प्रकाश संश्लेषित अंग क्यों कहा जाता है? पत्तियों को प्रकाश संश्लेषी अंग क्यों कहा जाता है? तो पत्तियों, देखिए, क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं। क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं, वर्णक पाए जाते हैं, चूंकि अधिकांश पौधे की पत्तियों में पाए जाते हैं। क्लोरोप्लास्ट अधिकांश पौधों की पत्तियों में पाए जाते हैं, इसलिए पत्तियों को प्रकाश संश्लेषी अंग कहा जाता है। क्यों? तो क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं और चूंकि अधिकांश पौधों की पत्तियों में पाए जाते हैं, इसलिए पत्तियों को प्रकाश संश्लेषी अंग कहा जाता है। भोजन के पाचन से आप क्या समझते हैं? भोजन के पाचन से आप क्या समझते हैं? तो भोजन के पाचन की के किए गए भोजन का विभिन्न एंजाइमों की सहायता से, भोजन के पाचन के किए गए भोजन का विभिन्न एंजाइमों की सहायता से सरल अणुओं में विघटन की क्रिया को पाचन कहते हैं। जब आप भोजन करते हैं तो भोजन का पाचन मुख गुहा से शुरू हो जाता है। मुख गुहा में स्टार्च में बदल जाता है, फिर आमाशय में बदलता है, आमाशय एंजाइम, आमाशय में उपस्थित एंजाइम प्रोटीन में बदल जाता है, फिर छोटी आंत में भोजन की पाचन पूर्ण रूप से हो जाता है। तो भोजन के पाचन में की भोजन का विभिन्न एंजाइम की सहायता से, मतलब एंजाइम की सहायता से सरल अणुओं में विघटन की क्रिया को पाचन कहते हैं। मनुष्य के मनुष्य के मुख में कितने जोड़ी लाल ग्रंथियां पाई जाती है? तो मनुष्य के मुख में तीन जोड़ी लाल ग्रंथियां पाई जाती है, पैराटिड ग्रंथि, सबमैंडिबुलर ग्रंथि और सबलिंगुअल सबलिंगुअल ग्रंथि पाया जाता है। मनुष्य के आमाशय कितने भागों में बटा होता है? मनुष्य का आमाशय तीन भागों में बटा होता है, कार्डियक भाग, पाइलोरिक भाग और फुंडिक भाग। मनुष्य का आमाशय तीन भागों में बटा होता है, कार्डियक भाग, पाइलोरिक भाग और फुंडिक भाग। ये अग्न्याशय होगा, यहाँ पे सुधार लीजिएगा, अग्न्याशय हुआ, आमाशय नहीं होगा। मनुष्य की छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है तथा छोटी आंत के तीन भागों के नाम लिखें। मनुष्य के छोटी आंत की लंबाई छः मीटर होती है तथा तीन भाग का नाम इस प्रकार है, ग्रहणी, जेजुनम और इलियम। ग्रहणी छोटी आंत का पहला भाग होता है, ग्रहणी छोटी आंत का पहला भाग होता है। मध्य भाग जेजुनम होता है, मध्य भाग जेजुनम होता है। छोटी आंत में भोजन का पाचन पूर्ण रूप से हो जाता है। छोटी आंत की लंबाई छः मीटर होती है, लेकिन मांसाहारी जंतुओं के अपेक्षा शाकाहारी जंतुओं में शाकाहारी जंतुओं में शाकाहारी जंतुओं में छोटी आंत की लंबाई लंबा होता है, ज़्यादा होता है। मतलब शाकाहारी जंतुओं में, शाकाहारी जंतुओं में छोटी आंत की लंबाई अधिक होती है, क्योंकि सेलुलोज की पचाने की सेलु, सेलुल शाकाहारी भोजन में सेलुलोज की मात्रा होता है जिसे पचाने की क्रिया के लिए। वही मांसाहारी जंतुओं में, मांसाहारी जंतुओं में अपेक्षाकृत छोटा होता है, अपेक्षाकृत छोटा होता है। तो इस वीडियोस के आप नोट्स बना लीजिएगा अपने कॉपी में, आगे पाँच अंक वाले आपको फिर हम प्रोवाइड करेंगे। जय हिंद मेरे दोस्तों।